नमस्कार, Competition Community के एमसीक्यू सीरीज में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत, और मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए मेरे सब्जेक्ट छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का ये तीसरा वीडियो। तो जो पहला वीडियो था उसमें हमने कुछ क्वेश्चंस को देखा था संभागों के या जिलों के ऊपर से। सेकंड में हमने क्या देखा था, छत्तीसगढ़ के भूगोल के ऊपर से क्वेश्चंस को देखा था या एमसीक्यूज को देखा था। ये जो तीसरा वीडियो है इसमें छत्तीसगढ़ में जनजाति और जो लोक कला संस्कृति है छत्तीसगढ़ में उसको कर लेंगे अपन कंप्लीट। ठीक है, तो एक एक करके क्वेश्चंस को देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, बैगा विकास प्राधिकरण कहाँ है? तो एक चीज जो है उसको आप लोग यहां पे समझ जाओ, एकीकृत जनजाति विकास प्राधिकरण, एकीकृत जनजाति विकास प्राधिकरण, इंग्लिश में कहते हैं इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट एजेंसी। ये होती क्या है? तो बेसिकली इनके माध्यम से जितने भी जनजाति विकास कार्यक्रम होते हैं या ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स होते हैं, उनका उचित, इंग्लिश में कहेंगे क्या, फेयर और प्रभावी, प्रभावी मतलब इफेक्टिव क्रियान्वयन या इंप्लीमेंटेशन किया जाता है। क्लियर है? तो इन एजेंसीज या प्राधिकरणों के माध्यम से जो ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स या जनजाति विकास कार्यक्रम हैं उनका उचित और प्रभावी क्रियान्वयन या फेयर एंड इफेक्टिव एग्जीक्यूशन किया जाता है। ऑप्शंस को देखो तो दिया है अंबिकापुर, बिलासपुर और कवर्धा। तो सबसे पहले अंबिकापुर में देखते हैं। तो ये है हमारा सरगुजा जिले का अंबिकापुर और यहाँ पर है पहाड़ी कोरवा विकास प्राधिकरण। समझ में आ गया? अगला क्या है, बिलासपुर। बिलासपुर ये रहा हमारा। तो बिलासपुर में क्या है, तो है बैगा एवं बिरहोर विकास प्राधिकरण। क्लियर? तो मैंने क्या बताया है, अंबिकापुर में है पहाड़ी कोरवा विकास प्राधिकरण, बिलासपुर में क्या है, बैगा एवं बिरहोर विकास प्राधिकरण। तीसरा ऑप्शन क्या दिया है, कवर्धा। तो ये जो कबीरधाम जिला है उसमें कवर्धा आपको याद रखना है। कवर्धा में क्या है, तो है बैगा विकास प्राधिकरण।
तो ये जो तीन शहर एग्जाम्पल्स में दिए थे उसमें हमने देखा कि कवर्धा में है बैगा विकास प्राधिकरण, बिलासपुर में बैगा एवं बिरहोर विकास प्राधिकरण और उसके बाद अंबिकापुर में है पहाड़ी कोरवा विकास प्राधिकरण। जरा क्वेश्चन को देखिए, पूछा है बैगा विकास प्राधिकरण। अब हमने कहाँ देखा है भाई बैगा विकास प्राधिकरण? तो मैंने बताया है कवर्धा में। तो बैगा विकास प्राधिकरण कहाँ है? कवर्धा में है। कवर्धा देखिए कौन से ऑप्शन में दिया है, तो ऑप्शन ए में दिया है, इसलिए ऑप्शन ए कवर्धा जो है ना वो आपके इस प्रश्न का सही आंसर होने वाला है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्न में से कौन सा कथन जो है वो सत्य है? ठीक है भाई, तो कौन कौन इसमें सत्य है ये हमको बताना है। तो पहला कथन कहता है बैगा एक विशेष पिछड़ी जनजाति है। अब यहाँ पर एक नया शब्द आपको सुनने को मिला, विशेष पिछड़ी जनजाति। तो जो लोग ऑलरेडी मेरा लाइव क्रैश कोर्स जो प्रोग्राम था फ्री वाला उसको अटेंड किए होंगे तो मैंने उसमें एक्सप्लेन भी किया था, हालांकि फिर से एक बार बता देता हूं मैं। विशेष पिछड़ी जनजाति, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? Particular vulnerable tribal groups, particularly vulnerable tribal groups. अब ये कौन सी जनजाति होती है? तो ये बेसिकली ऐसी जनजातियां होती हैं जिनमें उनका जो जनसंख्या वृद्धि दर, पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, ये कैसा हो, या तो नेगेटिव हो या जीरो, मतलब जनसंख्या कैसी हो रही हो इनको, धीरे धीरे घट रही हो, ऐसा मान सकते हो। ठीक, साक्षरता या लिटरेसी कैसा हो तो एकदम कम। उसके बाद इनका इकोनॉमिक स्टेटस या इनकी आर्थिक स्थिति कैसी हो तो कमजोर हो, आर्थिक स्थिति कैसी हो, कमजोर हो। और ये किस प्रकार के तकनीक इस्तेमाल करते हो, तो कृषि पूर्व, मतलब प्री एग्रीकल्चर, मतलब जब कृषि कार्य नहीं होते थे उस टाइम जो तकनीकें इस्तेमाल होती थी। एग्जाम्पल के लिए क्या क्या होता था, तो उस समय होता था खाद्य संग्रहण, और क्या होता था इस समय, तो इस समय होता था शिकार या हंटिंग, ये क्या है, फूड गैदरिंग। ठीक है, तो विशेष पिछड़ी जनजातियां ऐसी जनजातियों को घोषित किया जाता है जिनमें पॉपुलेशन ग्रोथ रेट, जनसंख्या वृद्धि दर या तो नेगेटिव हो या शून्य। मतलब जनसंख्या वृद्धि दर क्या है, नेगेटिव है, शून्य का मतलब क्या हो, जनसंख्या वृद्धि नहीं हो रही है, मतलब क्या हो रहा है, जनसंख्या कम हो रही धीरे धीरे। साक्षरता या लिटरेसी कैसी हो, कम हो। इकोनॉमिक स्टेटस या आर्थिक स्थिति कैसी हो तो कमजोर हो। और कृषि पूर्व या प्री एग्रीकल्चर टेक्निक्स या तकनीकों का इस्तेमाल करते हो, उदाहरण के लिए खाद्य संग्रहण करते हो या शिकार करते हो, इस प्रकार के कामों में या कार्यों में जो जनजातियां लिप्त हैं या जिनकी स्थिति ऐसी है उन्हीं को घोषित किया जाता है पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, ताकि उन पे स्पेशल फोकस करके उनकी स्थिति में क्या लाया जा सके तो सुधार लाया जा सके। अब छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ में सात विशेष पिछड़ी जनजातियां हैं, जिसमें से पांच को केंद्र सरकार ने घोषित किया है, दो को राज्य सरकार ने घोषित किया है। क्लियर है? अब देखो, मैंने आपको तरीका भी बताया था कि याद कैसे रखना है, तो फिर से एक बार बता देता हूं, समझ लीजिए। पहले पांच का बताता हूं, ये जो पांच केंद्र सरकार ने घोषित किए हैं। तो देखो, एक व्यक्ति है, अब मेरा ड्राइंग रोइंग जो है ना वो थोड़ा सा बेकारे है, तो जितना मैं बताऊं उतने मान लेना। तो एक व्यक्ति है जो ना अपने कमर में एक ठो बैग लटकाया है, तो ये कमर में वो बैग लटका लिया है, और ये कहाँ जा रहा है पता है? तो ये जा रहा है अबूझ माड़ की पहाड़ी में। समझ में आया? तो एक व्यक्ति अपने कमर में बैग लटका के अबूझमाड़ की पहाड़ी में जा रहा है। अब याद कैसे रखना है देखो, तो अबूझमाड़ से याद रखना एक जनजाति अबूझ माड़िया, पहाड़ी से याद रखना एक जनजाति पहाड़ी कोरवा, अबूझ माड़िया पहाड़ी कोरवा। उसने कमर पे, तो कमर से कमार, क्या लटकाया था? बैग, तो बैग से बैगा। अबूझ माड़िया पहाड़ी कोरवा कमार बैगा। अब ये जा रहा है, तो ये किस ओर जा रहा है? तो किस ओर जा रहा है ये? बिरहोर। समझ में आया? तो कैसे याद रखोगे? एक आदमी है कमर में बैग लटका के अबूझमाड़ की पहाड़ी की ओर जा रहा है, ऐसा याद रख सकते हो। तो अबूझमाड़िया, अबूझमाड़ से अबूझमाड़िया, पहाड़ी से पहाड़ी कोरवा है, कमर से कमार है, बैग से बैगा है। अबूझमाड़ पहाड़ी की ओर या किस ओर जा रहा है, तो ओर से याद रख लेना क्या? बिरहोर। तो ये पांच याद हो जाएंगे। उसके बाद दो जो राज्य ने घोषित किए हैं वो कौन-कौन से हैं? तो हैं पंडो एक और दूसरा क्या है तो भुंजिया। तो मुझे ऐसा लगता है ये दो ही नाम है यार, भुंजिया पंडो, ये तो आसानी से याद रख ही सकते हो। अब स्टेटमेंट्स पर वापस आते हैं। तो बिरहोर एक विशेष पिछड़ी जनजाति है, तो हमने देखा यस बिरहोर एक विशेष पिछड़ी जनजाति है, तो ये स्टेटमेंट हो गया सही। अगला, पुस्तक द बिरहोर के लेखक एस सी रॉय हैं, तो जी हाँ, एस सी रॉय ने एक पुस्तक लिखी है, नाम है क्या, द बिरहोर। स्टेटमेंट यह भी सही है। इनका युवा गृह जो है गीतियोना कहलाता है, कहीं पे ना गीतू ओना भी दिया होगा, कोई टेंशन नहीं है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। बिरहोर जनजाति जो है इसमें इनका युवा गृह जो है वो गीतू ओना या गीती ओना कहलाता है। युवा गृह क्या होता है, तो युवाओं के लिए एक ऐसे गृह की, या कह दूं एक ऐसे स्थान जहां पर क्या हो, इनका सामाजिक संगठन हो, उसकी व्यवस्था होती है, जहां पर ये क्या करते हैं तो सांस्कृतिक और सामाजिक शिक्षा को ग्रहण करते हैं। और डिटेल में अगर जानना है तो क्रैश कोर्स में मैंने बताया है, जाकर कल्चर वाले वीडियो को एक बार आप देख भी सकते हैं। ठीक है, तो इनका जो युवा गृह है वो कहलाता है गीतू ओना या गीती ओना। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। चौथा स्टेटमेंट, इनका पारंपरिक कार्य पोहा चिवड़ा बनाना है। तो ध्यान रखना, पोहा चिवड़ा बनाने का पारंपरिक कार्य जो है वो कौन सी जनजाति करती है, तो हलबा जनजाति। कौन सी? हलबा जनजाति, न कि बिरहोर। ठीक, तो बिरहोर विशेष पिछड़ी जनजाति है, स्टेटमेंट सही। द बिरहोर के लेखक एस सी रॉय है, सही है। अब आगे बिरहोर की ही बात हो रही है, तो इनका युवा गृह गीतू ओना कहलाता है या गीती ओना, ये भी सही है। लेकिन क्या इनका पारंपरिक कार्य पोहा चिवड़ा बनाना है? नहीं, इनका हलबा जनजाति का पोहा चिवड़ा बनाना है पारंपरिक कार्य, न कि बिरहोर जनजाति का। इसलिए ये जो स्टेटमेंट है ये हो गया गलत। अब हमको क्या बताना था, कौन सा स्टेटमेंट सत्य है। तो देखिए सत्य क्या है, एक दो तीन। तो हमें कोई ऐसा ऑप्शन चुनना होगा जो कि कहे एक दो तीन। तो एक दो तीन कहने वाला ऑप्शन कौन सा है, तो आप देखेंगे ऑप्शन ए में ही दिया है एक दो तीन, मतलब ऑप्शन ए जो है वो हमारे इस दूसरे क्वेश्चन का होने वाला है सही आंसर। तीसरे प्रश्न पर आ जाते हैं। अब तीसरा प्रश्न क्या है, इसमें हमें सही मिलान करना है। एक ओर जनजातियां हैं, दूसरी ओर स्थानांतरित कृषि। अब कृषि तो समझ गए होंगे आप लोग, खेती आसान शब्दों में। स्थानांतरित, स्थानांतरण का क्या मतलब होता है, आसान शब्दों में बदल देना एक जगह से दूसरी जगह। तो जनजाति परिवेश में आप देखोगे तो ये लोग कृषि कार्य कैसे करते हैं, तो जंगल में पेड़ वेड़ काट कर किसी एक भूमि को तैयार किया, वहां पर कृषि की, कुछ समय बाद उसे छोड़ दिया, दूसरी जगह पर चले गए, दूसरी जगह पर पेड़ों को काटा, भूमि को क्लियर किया, वहां पर कृषि की। और इस प्रकार से ये जो चक्र है वो चलते रहता है।
जगह ये लोग कृषि का बदलते रहते हैं, इसी को स्थानांतरित कृषि कहते हैं। कभी आप लोग सोचे हो कि स्थानांतरित कृषि कितना नॉन टेक्निकल टाइप का चीज है या नॉन साइंटिफिक है? बार बार पेड़ को काट दो, जंगल खराब करो, तो हाँ ऐसा तो होता है, बट इसके पीछे बहुत सारा साइंस भी इन्वॉल्व है। तो देखो ये लोग बेसिकली क्या करते हैं ना, पेड़ों को काटने के बाद यहाँ पे जो भी घास फूस जो भी बचा है उसको जला देते हैं। जलाने से वो क्या बन जाती है, राख। और राख जब इस भूमि पर पड़ी रहती है तो वो उर्वरक या फर्टिलाइजर का काम करती है। इस प्रकार से भूमि की उर्वरता या फर्टिलिटी बढ़ जाती है। क्लियर? अब ये लोग जब स्थानांतरित कृषि करते हैं ना, तो ये कोई जरूरी नहीं है कि धाने धान डालेंगे, गेहूं गेहूं डालेंगे। ये लोग क्या करते हैं, बहुत सारी चीजों को एक साथ डाल देते हैं और ये सभी चीजें एक साथ यहां पर उगती हैं। अब देखो होगा क्या, इनको फसल चक्रण या क्रॉप रोटेशन के बारे में तो खास जानकारी नहीं थी, तो भूमि की उर्वरता को बनाए रखने के लिए या लैंड की फर्टिलिटी को इंटैक्ट रखने के लिए ये लोग फसल चक्रण की जगह सीधा-सीधा क्या कर देते थे, तो भूमि चक्रण। तो जब क्रॉप रोटेशन नहीं कर पाए तो फील्ड रोटेशन करते थे। तो बेसिकली क्या होगा, यहां पर किए कृषि, उसके बाद यहां को छोड़ दिए कुछ वर्षों के लिए, ठीक है। कुछ वर्ष में किसी किसी जनजाति में 10 वर्ष रहता है, किसी में 15 वर्ष, कभी 20 वर्ष, अलग-अलग समय के लिए छोड़ दिया जाता है। तो ये जो भूमि है धीरे-धीरे इसकी उर्वरता जो है वो वापस से इंटैक्ट हो जाती है, सही हो जाती है। क्लियर? तो जब फसल चक्रण नहीं कर पाते तो ये लोग क्या कर देते हैं, तो भूमि चक्रण। तो ये स्थानांतरित कृषि। अबूझमाड़िया ये जनजाति जो स्थानांतरित कृषि करती है इसे क्या कहते हैं, पेद्दा। तो ए को आप किससे मिला सकते हो, 2 से। अगला क्या है, भारिया। तो याद रखना भारिया जनजाति जो स्थानांतरित कृषि करती थी, जो आजकल बंद भी हो चुका है लगभग, वो है क्या, ढहिया। ढहिया, दहिया नहीं, ढ है ढक्कन वाला ढ, ढहिया। बैगा जनजाति जो करती है वो क्या है, बेवार। तो सी को आप जोड़ सकते हो 3 के साथ। और कोरवा जनजाति करती है Devari, D one, A two B four C three D one, A two B four C three D one. अब आप लोग को क्या करना है, तो कोई ऐसा ऑप्शन सिलेक्ट करना है जो कि बताए A two B four C three और डी वन। आप लोग अगर ऑप्शन ए को देखोगे तो ए टू तक तो सही है, फिर बी थ्री हो जाता है, तो ये गलत हो गया। ऑप्शन बी में आई है तो देखिए ए टू ठीक है, अगला बी फोर ये भी सही है, सी के साथ थ्री है क्या, तो ये भी सही है, और डी के साथ वन है क्या, तो हाँ डी के साथ भी वन है। तो ऑप्शन बी जो है वो आपके इस तीसरे प्रश्न का सही आंसर होने वाला है। तो I hope आप समझ गए होंगे स्थानांतरित कृषि क्या होती है और उसके एग्जाम्पल्स।
ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर आ जाते हैं। अगला प्रश्न है चौथा, जिसमें निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य नहीं है ये बताना है। और इसमें जो प्रश्न है ये बेसिकली घोटुल पर बेस्ड है। अब घोटुल के संदर्भ में कुछ चीज़ों को आपको मैं पहले से ही बता दूं तो घोटुल जो है ये मुड़िया जनजाति का युवा गृह है। क्लियर? अब इसमें ध्यान रखना, पुरुष और महिला में अगर सदस्यों को बांटे तो पुरुष सदस्य जो है ये कहलाते हैं क्या? चेलिक। महिला सदस्य कहलाती हैं मोटियारिन। तो चेलिक मोटियारिन सदस्य। अब अगर हम बात करें प्रमुख, तो पुरुष प्रमुख जो है वो कहलाता है सिरेदार और महिला प्रमुख बेलोसा। घोटुल जो है ये क्या है? तो मुड़िया जनजाति का असल में युवा गृह है, जिसमें इन जनजाति या इस जनजाति में जो युवा हैं उनको क्या किया जाता है? तो सामाजिक और सांस्कृतिक शिक्षा दी जाती है। साथ में जोड़े बनते हैं घोटुल के, और घोटुल के जोड़े परमानेंट होते हैं, मतलब इनमें शादी भी हो जाती है। शादी होने के बाद घोटुल जो है ना उसका मेंबरशिप खत्म हो जाता है, वैलिडिटी खत्म हो जाता है मेंबरशिप का। ठीक, तो घोटुल समझे मुड़िया जनजाति, पुरुष महिला जो सदस्य है तो पुरुष चेलिक, महिला मोटियारिन, प्रमुख पुरुष प्रमुख सिरेदार कहलाता है, महिला प्रमुख बेलोसा। अब ये जो घोटुल है इसकी प्रथा किसने चालू की थी? तो यह जनजाति मानती है कि इनके एक देवता नाम है क्या? लिंगो पेन। इन्होंने पहली बार सेमल वृक्ष के नीचे इस घोटुल के प्रथा की शुरुआत की थी, इसलिए लिंगोपेन को क्या कहा जाता है? तो घोटुल के देवता भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए अब क्या करते हैं, पढ़ते हैं स्टेटमेंट्स को। तो पहला स्टेटमेंट कहता है घोटुल बैगा जनजाति का युवा गृह है। तो हमने क्या देखा है, घोटुल असल में मुड़िया जनजाति का युवा गृह है, ना कि बैगा जनजाति का, इसलिए यह कथन गलत हो गया। अगला कथन क्या है? तो कथन है इसमें जो पुरुष सदस्य होते हैं सिरेदार कहलाते हैं। हमने क्या देखा था, पुरुष सदस्य चेलिक कहलाते हैं, ना कि सिरेदार, इसलिए यह स्टेटमेंट भी गलत है। अगला स्टेटमेंट, इसके महिला सदस्य बेलोसा कहलाते हैं। तो हमने क्या देखा, महिला सदस्य जो है ना वो मोटियारिन कहलाते हैं, ना कि बेलोसा, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। चौथा, प्रमुख देवता अंगादेव है। नहीं भाई, मैंने बताया कि प्रमुख देवता कौन है, लिंगो पेन, तो ये स्टेटमेंट भी गलत। अंगादेव ये असल में ना मड़ईक देवता है, अंगादेव कौन है? तो मड़ई के देवता। आप लोग कमेंट करके बताना ये जो अंगादेव है ना, मड़ई के देवता, तो मड़ई के अवसर पर कौन सा नृत्य करती है ये मुड़िया जनजाति? आप लोग मेरे को बताएंगे, कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। तो हमने क्या देखा, सारे स्टेटमेंट्स गलत हैं। हमको क्या बताना था, कौन से स्टेटमेंट सत्य नहीं है। मतलब एक, दो, तीन, चार, या एक शब्द में कह दूं सभी स्टेटमेंट्स क्या हैं, असत्य हैं। अब देखो सभी कहां लिखा है, ऑप्शन डी में आपको सभी दिख रहा होगा, इसलिए ऑप्शन डी जो है आपके चौथे प्रश्न का सही आंसर है। आ जाते हैं पांचवें प्रश्न पर। क्या है पांचवा प्रश्न, ढूकू क्या है? चलो एक बढ़िया चीज बताता हूं। जनजाति परिवेश में एक विवाह होता है जिसको कहते हैं हठ विवाह। इंग्लिश में कह सकते हो मैरिज बाय इंसिस्टेंस, हट करके विवाह करना, जिद करके। तो इसमें याद रखना जो लड़की होती है ना, वो लड़के घर में जबरदस्ती आके रहने लग जाती है। फिर लड़की के ऊपर चाहे कितना भी अत्याचार हो जाए वो छोड़ के नहीं जाती। तो माता पिता भी क्या करते हैं, फिर थक हार के उस लड़की से अपने लड़के की शादी करा देते हैं। तो हट करके या जिद करके विवाह हो गया, इसी को कहते हैं हठ विवाह। अब आपको याद रखना है हठ विवाह जो है ये बैगा जनजाति में कहते हैं इसे पैठुल, और कोरवा जनजाति में कहते हैं इसको ढूकू। क्या कहते हैं इसको? ढूकू। क्लियर? तो यहां से तो आप समझ गए कि ढूकू क्या है। तो कोरवा जनजाति में हठ विवाह को कहा जाता है ढूकू। बैगा जनजाति में मैंने क्या बताया है, कहते हैं पैठुल। तो याद रखना यार, पैठुल हठ विवाह है। कुछ लोग ना पेडुल से कंफ्यूज होंगे, तो याद रखना पेडुल जो होता है ना बस्तर अंचल में जनजातियों में जो सामान्य विवाह होता है आपसी सहमति से, उसको पेडुल बोलते हैं। तो याद रखना ह ठ में ठठेरा ठ है, तो पैठुल में भी ठठेरा का ठ है, तो ठठेरा ठ वाला हठ विवाह है। समझ में आया? पेडुल सामान्य विवाह है, पैठुल तो ठठेरा ठ वाला है ना, मतलब जान लेना कि हठ विवाह है। तो बैगा जनजाति में मैंने क्या बताया, हठ विवाह पैठुल है। कोरवा जनजाति में क्या बोलते हैं इसको, ढुकू। क्लियर है? आंसर तो आपको पता चल ही गया है कि कोरवा जनजाति में हठ विवाह को क्या कहते हैं, ढुकू। तो पांचवे का सही ऑप्शन तो सी है, बट ए और बी को भी एक बार देख ही लेते हैं। भुंजिया जनजाति में तीर विवाह, तो याद रखना इसको कहते हैं काण विवाह। क्या कहते हैं? काण विवाह। तो इस जनजाति में ना क्या था, बाल विवाह का बहुत महत्व था।
अच्छा, साथ ही यहां पर क्या होता था तो तीर से भी विवाह कराया जाता था। तो इन लोगों ने थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर दिया। क्या मॉडिफिकेशन कर दिया? अब बाल विवाह कराना तो अब ठीक नहीं है, तो लोग क्या करते हैं, तीर विवाह तो कराना च रहता है, तो बाल्यकाल में तीर से विवाह एक बार करा देते हैं। बाद में जब बड़ी होती है लड़की तो नॉर्मल शादी भी होती है उनकी, ठीक है। तो वही जो है काण विवाह है और कुछ नहीं है। परजा जनजाति में आपसी सहमति से होने वाले सामान्य विवाह को क्या कहा जाता है? कहा जाता है हरि बोल। क्या बोला जाता है? हरि बोल। क्लियर। तो बैगा जनजाति में हठ विवाह को पैठुल बोलते हैं, कोरवा जनजाति में हठ विवाह को ढुकू बोलते हैं, भुंजिया जनजाति में जो तीर विवाह उसको काण विवाह बोलते हैं, और परजा जनजाति में सामान्य विवाह को क्या कहा जाता है? तो हरि बोल कहा जाता है। मेरे हिसाब से इतने सारे फैक्ट्स आपको इजीली क्लियर हो गए होंगे। चलो आगे बढ़ जाते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? अब इसमें जो कथन है इन जनरल वो माटी तिहार के बारे में दिए गए हैं, तो थोड़ा सा मैं बता देता हूं आपको। तो माटी तिहार जो है ना, इसको बस्तर अंचल में खासकर गोंड जनजाति के लोग मनाते हैं। समझ में आया? कौन से मास में मनाते हैं? तो चैत्र मास में मनाते हैं। चैत्र मास में भी याद रखना, खासकर आप देखोगे ना तो शुक्ल पक्ष में मनाया जाता है। इसमें ना मिट्टी के वास्तविक, तो अच्छे से नहीं लिखा है, स्वरूप की पूजा की जाती है। अब मिट्टी का वास्तविक स्वरूप क्या है? मतलब आप समझो मिट्टी से किसी प्रकार की कोई मूर्ति या कुछ भी चीज नहीं बनाई जाती है, वास्तविक स्वरूप तो कुछ नहीं किया जाता है। बेसिकली देखो जनजातियां क्या मानती हैं, तो उनको जो भी चीज़ मिल रही है वो भूमि से ही मिल रही है। भाई स्थानांतरित कृषि कर रहे हैं, पेड़ उगे हैं, फल खा रहे हैं, कहाँ हो रहा है सब कुछ? तो भूमि पर ही तो हो रहा है, तो माँ समान मानते हैं। तो होता क्या है, मिट्टी या भूमि की सम्मान का या उनकी पूजा का ये पर्व है, जिसमें ये जो जनजाति है ना, वो गांव में जो देवगुड़ी मतलब देवता का जो स्थान है कह लो, वहाँ पर ज़मीन पर एक गड्ढा खोद देते हैं छोटा सा, और उसमें थोड़ा सा पानी भर देते हैं तो कीचड़ टाइप का हो जाता है। उसके बाद ना पलाश का जो पत्ता होता है उसमें ऐसा धान रख के मोड़ के पोटली बनाते हैं पलाश पत्तों से, ठीक। और उस पोटली को क्या करते हैं तो ये जो गड्ढा है जिसमें थोड़ा सा पानी रखे हैं उसमें डाल देते हैं, थोड़ा कीचड़ टाइप का रहता है उसमें डाल देते हैं और अर्पण कर दिए, मतलब मिट्टी को आप समझ लो। और उसके बाद उसमें से निकाल के ये जो धान है ना उसको थोड़ा सा क्या करते हैं तो प्रसाद के रूप में सेवन करते हैं। ये माटी तिहार है। इसको स्थानीय रूप से और क्या कहा जाता है तो बीज पुटनी या बीज पंडुम भी कहा जाता है, बीज पुटनी या बीज पंडुम। क्लियर है? चलो अब देखते हैं कथनों को। पहला कथन, माटी तिहार को चैत्र मास में मनाया जाता है, ठीक है, बताया हूं ये बात। अगला, नगेसिया जनजाति का प्रमुख त्योहार है ये, नहीं यार, मैंने बताया है कि प्रमुख रूप से गोंड जनजाति मनाती है इसको, आंसर गलत हो गया ये, ठीक। अगला, इसे बीज पंडुम भी कहा जाता है, तो बताया हूं यार, बीज पंडुम भी बोल देते हैं इसको, स्टेटमेंट सही है। चौथा, नारायण देव की याद में सुअर की बलि दी जाती है, तो गोंड जनजाति एक त्योहार मनाती है जिसमें नारायण देव की याद में सुअर की बलि दी जाती है, और उस त्योहार को या उस पर्व को क्या कहते हैं, तो कहते हैं लारू, अच्छे से नहीं लिखाया, काज। तो वो जो पर्व है लारू काज कहलाता है, न कि माटी तिहार, और इसीलिए ये चौथा स्टेटमेंट गलत। तो हमें क्या बताना था, कौन सा स्टेटमेंट सत्य है। तो देखो सत्य क्या क्या है, तो एक तो स्टेटमेंट नंबर वन सत्य है, दूसरा क्या है, तो स्टेटमेंट नंबर थ्री सत्य है। मतलब हमको कोई ऐसा आंसर ढूंढना है जो कहे एक और तीन सत्य है। अब जरा ए बी सी डी पे नजर मारोगे तो आप देखोगे कि ए ऑप्शन जो है ये बताता है एक और तीन सत्य है, इसीलिए ऑप्शन ए जो है ये हमारे छठे प्रश्न का होने वाला है सही आंसर। क्लियर? तो हो गया छठा प्रश्न। अगले प्रश्न पर आ जाते हैं। सातवां क्या है, निम्न में से कौन से नृत्य में महिलाएं चिटकोरा बजाते हुए नृत्य करती हैं? तो देखो एक जनजाति आपको याद रखना है, कोरकू। अब ये कोरकू जनजाति के दो फेमस नृत्य हैं, एक क्या है ढान ढल और दूसरा क्या है थापटी। क्लियर? खासकर इस थापटी नृत्य की मैं बात करूं,
वैशाख।
मास में इसको किया जाता है। इसको ना महिला और पुरुष दोनों वर्ग के लोग करते हैं, और खासकर महिलाओं की बात करूं तो दोनों हाथ में एक छोटा सा वाद्य यंत्र चिटकोरा लेकर इस नृत्य को करती हैं महिलाएं। तो क्या पूछा है, चिटकोरा बजाते हुए कौन सा नृत्य होता है? तो मैंने क्या बताया, थापटी। थापटी देखो ऑप्शन ए में दिया है, तो ऑप्शन ए थापटी, इसमें चिटकोरा बजाते हुए महिलाएं नृत्य करती हैं। कौन सी जनजाति की? कोरकू जनजाति की। बी में ये ढांढल है और सी में ये करसाड़ है। ठीक है, ऑप्शन क्या है सही? तो ऑप्शन है थापटी, जो कि दिया है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, तो सातवें प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए थापटी। आठवें प्रश्न पर आते हैं। निम्न दिए गए लोक पर्वों को मनाए जाने वाले मास के सही क्रम में जमाना है। तो सबसे पहले एक तरफ हिंदी मासों को लिख लेते हैं। तो हिंदी महीने आपको याद होगा, मैंने आपको कैसे याद रखने का तरीका बताया था। तो हमको सीवी लेके जाना है, अपना सीवी बायोडाटा उसको लेके जाना है। फिर क्या हुआ तो पानी गिर गया, सावन भादो, फिर तिहार आ गया, कुंवार कार्तिक। लेकिन मैंने क्या बताया, हम लोग छत्तीसगढ़िया लोग हैं, पोस्ट लेंगे तो अच्छा पोस्ट, तो हम लोग क्या बन गए, एपी, और उससे क्या मिला हमको, पैसा, मॉनिटरी फंड। सी से क्या था, चैत्र, वी से वैशाख या बैसाख भी बोलते हैं, ज से क्या है तो है जेठ या ज्येष्ठ, अ से क्या है आषाढ़, एस से क्या है सावन, बी से क्या है तो है भादो। पहला है कुंवार, दूसरा क्या है तो कार्तिक, ए से क्या है अघन, पी से क्या है तो है पूस या पौष, एम से क्या है माघ, और एफ से क्या है तो है फागुन। तो ये महीने हो गए जो हमने सही क्रम में लिख लिए। अब छेरछेरा, तो इसको हम कब मनाते हैं तो हाँ, पौष मास की पूर्णिमा के दिन मनाते हैं। देवारी कब मनाते हैं तो इसे हम कार्तिक मास में अमावस्या के दिन मनाते हैं। पोरा कब मनाते हैं तो इसे हम भादो मास में अमावस्या के दिन मनाते हैं। अक्ति, तो अक्ति आपको याद रखना है चैत्र मास में शुक्ल पक्ष के तीसरे दिन। ठीक, अब देखो चालू हुआ है चैत्र से, तो चैत्र से देखेंगे, चैत्र से कोई पर्व दिया है क्या? हाँ, अक्ति, तो चार में दिया है अक्ति, तो चार लिख लिए। अब उसके बाद क्या है, वैशाख में है क्या? तो ऑप्शन में वैशाख के लायक तो कोई पर्व नहीं दिख रहा है। जेठ का कुछ दिख रहा है क्या? नहीं। आषाढ़ का नहीं, सावन का नहीं, भादो का, हाँ भादो का दिख रहा है। भादो का है क्या? पोरा, तो पोरा की जगह तीन लिख दो। भादो तक आगे कुंवार का कुछ दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है। कार्तिक, कार्तिक का क्या दिख रहा है? देवारी, देवारी के सामने क्या लिखा है? टू, तो लिख दो भाई देवारी। और उसके बाद क्या है? छेरछेरा, जो कि है पौष में, तो ये पूस या पौष, तो ये एक ही बचा था तो आखिरी में ही आएगा यार वो तो। तो four three two one. I hope approach आप समझ गए होंगे। एक तरफ महीने को लिख लेना, कब कब मनाते हैं लिख लेना, अपने आप पता चल जाएगा सही सीक्वेंस क्या होगा। अब फोर थ्री टू वन जो है वो सही सीक्वेंस होने वाला है आपका। देखिए जरा फोर थ्री टू वन कहाँ पर दिया है, तो ध्यान से देखने पे पता चलेगा कि ऑप्शन सी जो है उसमें फोर थ्री टू वन दिया है, इसलिए आठवें प्रश्न का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अब आ जाते हैं नौवें प्रश्न पर, किस लोकगीत के माध्यम से दुल्हन की मनोदशा का व्याख्यान किया जाता है? तो छत्तीसगढ़ में विवाह संस्कार के समय गाए जाने वाले दो गीत को आपको याद रखना है, एक बारात प्रस्थान और एक विदाई। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कि बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बारात प्रस्थान जो है इसके माध्यम से दूल्हे की मनोदशा को बताया जाता है और विदाई गीत के माध्यम से दुल्हन की मनोदशा जो है उसकी व्याख्या की जाती है। हमको क्या पूछा है? दुल्हन की मनोदशा। क्या आंसर आना चाहिए? विदाई गीत। विदाई गीत ऑप्शन ए में दिया है, तो ऑप्शन ए जो है ये सही आंसर है आपके नौवें प्रश्न का। भांवर गीत, जब भांवर होता है तब भांवर गीत गाया जाता है। भांवर समझ गया ना, जिसको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, फेरे। भड़ौनी, तो अमूमन खान पान के समय जो दुल्हन वर्ग से लड़कियां हैं और दूल्हे वर्ग से जो लड़के हैं उनके बीच में थोड़ी सी नोक झोंक होती है, वही है भड़ौनी गीत। ये यूपी बिहार वाला भड़ौनी नहीं है ना। <laughs> ठीक है, चलो तो नौवे के बाद दसवें प्रश्न पर आ जाते हैं। टुरुलु खोटला संबंधित है, किससे संबंधित है? देखो, एक पर्व है बस्तर दशहरा, तो यह एक वार्षिक पर्व है जिसमें मां दंतेश्वरी की पूजा की जाती है। कब से चालू होता है? श्रावण, देखो आज इतना गलती कर रहा हूं ना मैं लिखने में, क्या बताऊं, अमावस्या। और श्रावण अमावस्या से लगभग 75 दिनों तक ये त्यौहार चलता है। विश्व का सबसे लंबा चलने वाला त्यौहार है ये, ऐसा CGPSC 2018 में पीएससी ने आंसर लिया है, तो आप भी मान लीजिए। ठीक, अच्छा, अब ये जो पर्व है इसमें अनेक सारी रस्में होती हैं और जिसमें जो पहला रस्म होता है उसको क्या कहते हैं? पाटा जात्रा। किस दिन? श्रावण अमावस्या के दिन। पाटा जात्रा शाब्दिक अर्थ देखोगे लकड़ी की पूजा। कौन सी लकड़ी? तो ऐसी लकड़ी जिसको क्या किया जाएगा, तो रथ बनाने या रथ निर्माण में इस्तेमाल किया जाना वाला जो जाने वाला जो लकड़ी है उसकी पूजा की जाती है। अब कौन सी लकड़ी है? तो असल में होता क्या है ना, बेलारी ग्राम से साल वृक्ष का एक मोटा तना लाया जाता है और इस मोटे तने को क्या कहते हैं? तो कहते हैं टुरुलु खोटला। और इसको जगदलपुर में जो मां दंतेश्वरी मंदिर है उसके सिंह द्वार पर रखकर ये जो मोटा तना टुरलू खोटला थी उसकी पूजा की जाती है और उसी पूजा में बकरे और मांगूर मछली जो है उसकी बलि दी जाती है। समझ में आया? तो कुछ नहीं, टुरलू खोटला क्या है? तो साल वृक्ष का वो मोटा तना है जिसको रथ निर्माण के लिए लाया गया है बेलारी ग्राम से, रखा गया है सिंहद्वार पर और उसकी पूजा की जा रही है। क्लियर है ये कब होता है? तो बस्तर दशहरा। तो यही पूछा है आपसे, टुरलू खोटला किससे संबंधित है? तो टुरलू खोटला का संबंध है बस्तर दशहरा से। अब ऑप्शंस को देखिए तो ऑप्शन बी में बस्तर दशहरा दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन बी जो है वो होगा आपके दसवें प्रश्न का सही आंसर। ठीक, चलिए ग्यारहवें प्रश्न पर आते हैं। बेलपान का मेला, इसका आयोजन कब होता है? तो आप सभी को पता है यार, बेलपान ये कहाँ देखे थे हम? तो बिलासपुर जिले में हमने बेलपान को देखा था और बेलपान में माघ पूर्णिमा के अवसर पर लगता है मेला। माघ पूर्णिमा ऑप्शन डी में दिया है, इसलिए ग्यारहवें प्रश्न का सही आंसर क्या है? तो ऑप्शन नंबर डी है आपके ग्यारहवें प्रश्न का सही आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न बारहवां, पैली। देखो एक जनजाति है, नाम है क्या? कोरवा। अब कोरवा जनजाति में ना नाप तौल के लिए एक कटोरा जो है उसका इस्तेमाल किया जाता है। ये कटोरा तांबा का बना हो सकता है या लकड़ी का बना, और इस कटोरे में डालोगे तो लगभग साढ़े आठ सौ ग्राम चावल आता है। तो यही जो कटोरा है जो तांबा या लकड़ी का बना है जिसमें साढ़े आठ सौ ग्राम चावल आता है नाप से, इसी को क्या कहते हैं? तो कहते हैं पैली। तो पैली क्या है असल में? तो कोरवा जनजाति में नाप तौल के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला वह कटोरा जो कि या तो तांबा या लकड़ी से बना हो, जिसमें लगभग नाप से साढ़े आठ सौ ग्राम चावल आता हो। अब आप देखो कटोरा दिया है क्या कहीं पे? नहीं दिया है। इसके जगह पर आप देखोगे ना तो डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। ए में क्या दिया है? सुशीर वाद्य यंत्र, इसमें घन वाद्य यंत्र, ये वितत वाद्य यंत्र। तो पहली कोई वाद्य यंत्र है क्या? तो नहीं है भाई, तो वाद्य यंत्र वाला सब आंसर तो गलत हो जाएगा। डी में क्या है? इसमें से कोई नहीं। तो हमने क्या देखा, ये असल में एक कटोरा है, इसलिए आपको इनमें से कोई नहीं को ही चुनना पड़ेगा इस कंडीशन में। तो क्वेश्चन नंबर 12 जो है उसका सही आंसर क्या होने वाला है? तो ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न देखिए क्या है, छत्तीसगढ़ में अंतिम विदाई का पकवान किसे कहा जाता है? तो याद रखना छत्तीसगढ़ में बड़ा जो होता है ना, इसको अंतिम विदाई का पकवान कहा जाता है। मतलब अगर आपके घर में कोई भी मेहमान आ जाए और उसको आप बड़ा खिला दो, मतलब अब आप उसको बोल रहे हो हो गया भाई ले अब चल दे करके, समझ में आया? तो अमूमन आप देखोगे तो बड़ा जो है उसको हम लोग उड़द दाल से बनाते हैं। वैसे तो बहुत प्रकार से मूंग दाल का भी बड़ा बनता है, अमूमन छत्तीसगढ़ी परिवेश में धुला हुआ जो उड़द दाल है उसी से बड़ा बनाया जाता है। एक बफौरी होता है, वो भी एक प्रकार का बड़ा है, लेकिन उसको तेल में नहीं सलते हैं, उसको क्या होता है, भाप में सेक के बनाया जाता है। भजिया है अगला ऑप्शन, तो भजिया जानते छो यार आप लोग, ठीक है। दो प्रकार का बनता है, एक तो किससे बनेगा, बेसन से जो कि नमकीन होता है, गेहूं आटा और गुड़ से मीठा जिसको गुलगुला भी बोलते हैं। गलछटका किसको बोलते हैं, तो छोटे भजिया कढ़ी जो है उसको गलछटका बोलते हैं। पकुआ क्या है, तो आटे का पतला हलवा है पकुआ। तो छत्तीसगढ़ में अंतिम विदाई का पकवान मैंने बता दिया, आंसर क्या है, बड़ा है, इसको कहा जाता है। भजिया जानते अच्छो, गलछटका मैंने बताया है क्या है ये, तो छोटे भजियों की कढ़ी है। पकुआ क्या है, तो ये है आटे का पतला हलवा। ठीक, चलो आ जाते हैं अगले प्रश्न पर। ककनी जो आभूषण है उसको कहाँ धारण किया जाता है? चलो ठीक है, सभी ऑप्शंस को एक बार देख लेते हैं। पहले पैर, अब याद करो मैंने बताया था पैर में क्या क्या, तो मैंने क्या कहा था, पैर को काट के साट के क्या करो, चुरवा दो। तो पैर से पैरी, काट से कटहल, सांटी और चुरवा, तो ये तो हो गया। इसके अलावा क्या देखे थे, पैर पट्टी देखे थे, उसके बाद गठिया देखे थे, फिर सांटी भी देखे थे। तो ऐसे आभूषण हमने कहा देखे थे, पैर में। उंगली, तो उंगली का तो बहुत आसान है यार, मुंदरी, और मुंदरी में भी क्या था, देवराही, भौराही और छपाही है ना, छपाही। तो ये हो गया आपका पैर का देख लिए, उंगली का देख लिए। पहले कान का देखते हैं। कान में क्या बताया था मैं, ऐसा कान है, याद आया? इसमें एक ठो फूल लगा है, फूल किसका था, कमल। क से क्या बताया था मैं, करण फूल। म से बोला था मैं अमली फूल। ल से लवंग फूल। उसके बाद क्या बोला था? फूल सकरी। उसके बाद यहाँ पर एक क्या उड़ रही थी? तो तितरी। उसके बाद तरकी, लूरकी भी याद रख सकते हो, तरकी लुरकी एक जैसा नाम। उसके बाद याद आ रहा होगा बारी, कान में पहनते अच्छे हैं। फिर क्या पहनते हैं? झुमका भी कान में पहनते अच्छे हैं। उसके बाद क्या है, एक बताया था मैंने खूंटी, याद आया? नीचे में ऐसा खूंटी लगाया था। और उसके बाद मैंने क्या बताया था? खीनवा। इतना सारा याद होना चाहिए। तो पैर का बता दिया, उंगली का बता दिया, कान का बता दिया। अब कलाई, कलाई में क्या बताया था मैं? चूड़ी, चूड़ा, कड़ा, ये तो था। उसके बाद अपन क्या देखे थे? एक हाथ देखे थे। और उसके बाद मैंने हाथ में क्या बताया था? खतरनाक हाथ बन गया है, लेकिन ठीक है। एक और क्या है इसमें? तो एक और इसमें है कौवा बैठा हुआ, और एक और क्या है? मुर्गा, मतलब इंग्लिश में कॉक, और दोनों में बनती नहीं है बोला था। तो कौवा से क्या था? ढेर कौवा। कॉक से मैंने बताया था ककनी याद रखना, और बनती नहीं है तो बनती से बनुरिया याद रख लेना, यही बताया था। तो क्या पूछा है? ककनी कहाँ आया है? कलाई में आया है ककनी, देख लो भाई। ठीक, तो कलाई में है ककनी, ऑप्शन सी होगा चौदहवें प्रश्न का सही आंसर। तो पैर का, उंगली का, कान का बता ही दिया था। कलाई में क्या क्या है तो मैंने बताया है चूड़ी, चूड़ा, कड़ा। उसके बाद हाथ है, एक और कौवा बैठा है, ढेर कौवा, एक और कॉक है या ककनी, दोनों बनती नहीं है तो बनुरिया। ठीक है, कहीं गलती से हाथ बोल दिया होगा तो कलाई समझ जाना यार, ठीक है, इतना टेंशन मत लेना। अगला पंद्रवा, कौन सा लोकगीत लोरिक और चंदा की प्रेम गाथा पर आधारित है? ढोला मारू। तो ये ढोला और मारू की प्रेम गाथा पर आधारित है। भरथरी, तो ये राजा भरथरी और रानी पिंगला पर आधारित। चंदैनी, ये जो है ना, ये लोरिक और चंदा, इनकी प्रेम कहानी पर आधारित है, जहां पर बताया गया है कि लोरिक, लोरिक कहां से पता है? ये रीवा या रायपुर वाला, और चंदा कहां से है तो आरंग से है। ये क्वेश्चन भी पूछा था ना, लोरिक कहां से, तो रीवा से। याद रखना भाई, पीएससी ऐसा ऐसा प्रश्न भी पूछ देता है। तो हमने क्या देखा, लोकगीत ऐसा जिसमें लोरिक और चंदा की प्रेम गाथा हो, वो कौन सा है तो चंदैनी, ऑप्शन सी में दिया है। तो ऑप्शन सी जो है आपके पंद्रहवें प्रश्न का सही आंसर है। चलिए आ जाते हैं अपने अगले प्रश्न पर। आमतौर पर नए घरों की जो दीवार है और गीली दीवार जब रहती है उस समय उस पर एक उद्रेखन कला की जाती है, उसको क्या कहते हैं? ठीक है भाई, ऑप्शंस को देखते हैं। पहले हाथा, तो इन जनरल इसको गोबर से किया जाता है और इसे राउत जाति की महिलाएं करती हैं। आठे कन्हैया, तो याद रखना कृष्ण जन्माष्टमी के समय कृष्ण जी की आठ पुतले दीवार पर ऐसे बनाकर उनकी पूजा की जाती है, ये आठे कन्हैया है। सवनाही, तो ये एक ऐसी लोक चित्रकारी है जिसमें ना गोबर से चित्रकारी की जाती है, ऐसे मोटी चार उंगली से करते हैं और इसको क्या करते हैं तो घर के बाहर बनाते हैं ताकि जो बुरी शक्तियां हैं वो घर में प्रवेश ना करे। कब बनाते हैं तो हरेली के समय बनाते हैं। क्लियर है। नोहडोरा, तो नोहडोरा क्या है तो ना गीली दीवार पर आमतौर पर एक कलाकृति की जाती है। ये कैसी होती है तो उभरी हुई। आपने गांव में देखा होगा कई बार, गांव में जो पुराने घर रहते हैं ना उसमें कुछ कुछ कलाकृतियां बनी होती हैं, ठीक है, फूल वूल टाइप का, कभी सांप वाप भी बना देख लोगे आप लोग, जो कि कैसी होती है उभरी, मतलब आप छुओगे तो महसूस कर सकते हो क्या बना है, तो वही है नोहडोरा। उसी को और क्या कहते हैं तो उद्रेखन कला भी कहा जाता है। आमतौर पर जब नए घर बनते हैं ना उसी समय दीवार उसी समय गीला गीला रहता है, तो गीले में उभरा हुआ बनाना आसान रहता है, नहीं तो फिर दीवार एक बार बन गया फिर उभरा हुआ कैसे बनाओगे, उसके ऊपर से लगाओगे अलग से, ढंग से चिपकेगा नहीं, नीचे गिर जाएगा। इसलिए गीली दीवार को बनाते हैं। अब गीली दीवार कब मिलेगी तो जब नया बनाओगे तभी ना मिलेगी। तो जब नया घर बनता है तो उस समय गीली दीवार पर जो उद्रेखन कला करते हैं उसको क्या कहते हैं, नोडोरा, जो कि ऑप्शन डी में दिया है। इसलिए सोलहवां प्रश्न जो है उसका सही आंसर क्या है तो है ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। तो इस प्रकार हमने सोलह कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लिया है छत्तीसगढ़ के जनजाति और लोक कला संस्कृति वाला जो सेक्शन है उसमें से। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। अगला वीडियो जो मैं लेके आऊंगा वो रहेगा छत्तीसगढ़ के इतिहास के ऊपर आधारित। ठीक है, तो चलिए आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.